तो अगला प्रश्न है, यदि Z1 और Z2 क्रमशः 1 माइनस आयोटा और माइनस टू प्लस फोर आयोटा हो तो हमें ज्ञात करना है imaginary part of Z1 into Z two upon Z one का मॉड, ये हमें ज्ञात करना है। तो पहले तो हम ये ब्रैकेट के अंदर जो राशि है ये हम ज्ञात कर लेते हैं, फिर हम उसका इमेजिनरी पार्ट ले लेंगे। तो यहाँ पर दिया गया है, क्या दिया गया है, Z1 one equal to one minus iota और Z2 equal to minus two plus four iota, ये दिया गया है। अंश में इन दोनों का प्रोडक्ट करना है और नीचे हर में Z1 का बार है संयुग्मी। हमने ये देखा है कि इमेजिनरी पार्ट और रियल पार्ट के बीच में जो साइन है उसे आप बदल कर लिख दीजिए, उस संख्या का बार हमें मिल जाता है या उस संख्या का संयुग्मी मिल जाता है। तो Z1 one minus iota है तो Z1 bar one plus iota हो जाएगा। तो अब हम निकाल लेते हैं Z1 into Z two upon Z one का बार। Z1 और Z2 one minus iota और minus two plus four iota upon Z one का बार जो है ये वन प्लस आयोटा है। चलिए आगे हल करते हैं। इसे जब गुणा करेंगे तो पहले मिल जाएगा minus two plus four iota, फिर ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा टू आयोटा, ये माइनस और ये प्लस का गुणा करेंगे आपको मिल जाएगा minus four iota square upon one plus iota. अंश को देखिए minus two plus six iota और ये आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, यहाँ पर पुट करेंगे तो आपको मिल जाएगा plus four upon one plus iota. Four minus two करेंगे तो मिल जाएगा टू प्लस यहाँ पर है six iota upon one plus iota. ये Z one upon Z two के फॉर्म पे है, इसका हम परिमेयकरण करेंगे पहले और परिमेयकरण करने के बाद में हमें वह संख्या अपने मानक रूप में मिल जाएगी। तो ये हमें जो मान मिल रहा है ये क्या है, Z one Z two upon Z one का बार। ये है two plus six iota upon one plus iota. One minus iota से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे तो हर में आपको क्या मिलेगा, A plus B A minus B, A square minus B square. अंश में जब गुणा करेंगे तो देखिए two minus two iota plus six iota minus six iota square. चलिए आगे हल करते हैं। ये टू हो गया, six iota minus two iota that is plus four iota, minus six और ये प्लस सिक्स हो जाएगा आयोटा, क्योंकि आयोटा स्क्वायर ये माइनस वन होती, कई बार कर चुके हैं। अपॉन वन और ये आयोटा स्क्वायर है, ये मिल जाएगा माइनस वन और minus one minus plus one. इसी तरीके से eight plus four iota upon two, इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा आपको फोर प्लस टू आयोटा। तो ये हमें समित संख्या मिल गई, लेकिन यहाँ पर पूछा गया इमेजिनरी पार्ट, तो हम लिखेंगे imaginary part of Z one Z two upon Z one का बार इक्वल टू आयोटा वाला जो पार्ट है ये क्या है, टू है, और यही हमें ज्ञात करना था। और अगर यहाँ पे पूछ दिया जाता रियल पार्ट ऑफ, तो आप क्या लिखते हैं, real part of Z one Z two upon Z one bar equal to plus four. अगले प्रश्न में x और y का मान ज्ञात करना है। यहाँ पर दिया गया है three x minus two iota y into two plus iota का power two equal to ten into one plus iota. Left hand side और राइट हैंड साइड आपस में बराबर हैं। यहाँ पर दो समित संख्याओं की समानता के सिद्धांत को हम उपयोग करेंगे। तो पहले हम हल कर लेते हैं। Three x minus two iota y into यहाँ पर टू प्लस आयोटा का पावर टू है और इसे जब आप गुणा करेंगे तो टेन प्लस टेन आयोटा मिल जाएगा। पहला पद को हम उसी तरीके से रखते हैं, three x minus two iota y और टू प्लस आयोटा का होल स्क्वायर है तो टू का स्क्वायर मिल जाएगा फोर। आपको ये पता है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये होता है a square plus two a b plus b square. यहाँ पर हम इसका एक्सपेंशन लिख रहे हैं four plus four iota plus iota square equal to ten plus ten iota. अब आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा three x minus two iota y और देखिए यहाँ पर ये जो प्लस फोर है और ये आयोटा स्क्वायर, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो आप लिखेंगे four plus four iota minus one equal to ten plus ten iota. और आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा three x minus two iota y और ये मिलेगा three plus four iota equal to ten plus ten iota. यहाँ पर फिर दो अलग अलग पदों का गुणनफल है, इसको गुणा कर लेते हैं, फिर राइट हैंड साइड से इसकी तुलना कर देंगे। तो three x into three plus four iota, उसी तरीके से minus two iota y three plus four iota equal to ten plus ten iota. इसे और आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा three into three that is nine x plus three x into four iota twelve x iota minus three into two that is six iota y और ये minus eight iota square y equal to ten plus ten iota. Iota square की वैल्यू माइनस वन होती है, यहाँ पर जब पुट करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा प्लस एट वाई और यहाँ पर है आपके पास नाइन एक्स। अब इन दोनों पदों में एक्स जो है इन दोनों पदों में जो आयोटा है वो कॉमन है, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं आयोटा कॉमन ले लेंगे तो twelve x minus six y equal to ten plus ten iota. ये और ये रियल पार्ट है और जिसमें आयोटा है वो इमेजिनरी पार्ट है। तो हम ये लिख सकते हैं कि तुलना करने पर ये पद और ये पद एक साथ रहेगा, ये टेन के इक्वल होगा। क्या मिल रहा है हमें? Nine x plus eight y equal to ten. हम इसे समीकरण एक दे देते हैं। और दूसरा आपको मिल रहा है twelve x, twelve x minus six y equal to ten, ये समीकरण दो। देखिए समीकरण एक और दो में दोनों साइड में आपको टेन टेन मिला है, equal to ten equal to ten, तो ये दोनों लेफ्ट हैंड साइड भी आपस में बराबर होंगे। तो हम लिख सकते हैं एक व दो से nine x plus eight y equal to twelve x minus six y. दो चरों वाले रैखिक समीकरण को हल करने के लिए आपने पिछले कक्षाओं में चार पांच अलग अलग विधियां देखी थी, जैसे कि वज्र गुणनखंड विधि, विलोपन विधि, प्रतिस्थापन विधि, ग्राफ विधि। तो उसका भी इस्तेमाल करके आप हल कर सकते हैं, किसी भी विधि से हल कर सकते हैं। एक्स और वाई का मान हमें चाहिए, तो यहाँ से आप इसको हल करेंगे तो देखिए 12x राइट को मैं पहले लेफ्ट लिख रहा हूँ और फिर इसे सॉल्व कर रहे हैं, तो 12x minus nine x equal to eight y plus six y. इसे आप हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा three x equal to fourteen y या फिर x equal to fourteen upon three into y, ये मान आपको मिल गया है। अब इसे समीकरण दो में रख देते हैं, दो से ट्वेल्व इंटू एक्स, एक्स का मान है fourteen upon three into y minus six y equal to ten. इसे हल करेंगे तो मिल जाएगा फिफ्टी सिक्स, देखिए थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा, चार बार में चला जाएगा, तो चार से चौदह गुणा करेंगे मिल जाएगा छप्पन, minus six y equal to ten. यहाँ से मिल गया आपको fifty y equal to ten, और आगे हल करने पर क्या मिल जाएगा आपको y बराबर टेन अपॉन फिफ्टी या फिर y बराबर वन अपॉन फाइव। Y बराबर वन अपॉन फाइव आपको मिल गया, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं x equal to fourteen upon three, y का वैल्यू आप पुट कर दीजिए वन अपॉन फाइव, तो मिल जाएगा फोर्टीन अपॉन फिफ्टीन। तो इस तरीके से x equal to fourteen upon fifteen और y equal to one upon five, ये इस प्रश्न के लिए उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न है x और y का मान ज्ञात कीजिए।
और हमें दिया गया है two x plus three x plus y और यहाँ पर ये आयोटा का मल्टीप्लाई है equal to four plus ten iota. चलिए हल करते हैं। तो टू एक्स प्लस यहाँ पर थ्री एक्स प्लस वाई और into iota equal to four plus ten iota है। दो समय संख्याओं की यहाँ पर तुलना करेंगे तो यहाँ पर इसका वास्तविक भाग इसके वास्तविक भाग के बराबर होगा और इसका अधिकल्पित भाग इसके अधिकल्पित भाग के बराबर होगा। तो हम लिख सकते हैं कि तुलना करने पर टू एक्स इक्वल टू फोर और इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x equal to four upon two that is two. और दूसरा है three x plus y equal to ten. ये देखिए आयोटा के साथ ये पूरा पद है और इधर आयोटा के साथ टेन है। यहाँ पर x equal to to आपको मिल चुका है, ये मान आप यहाँ पर रख दीजिए तो three into two six plus y equal to ten, तो आपको मिल जाएगा y equal to ten minus six, तो y इक्वल टू फोर। इस तरीके से x equal to to और y इक्वल टू फोर यह मान हमें ज्ञात करना था। इसका ये पहला प्रश्न है, इसमें एक और दूसरा प्रश्न है। यहाँ पर भी आपको x और y का मान ज्ञात करना है। दिया गया है x minus iota y equal to two iota into one minus three iota. तो लेफ्ट हैंड साइड जो है यह तो स्टैंडर्ड फॉर्म में है, लेकिन राइट हैंड साइड जो है इसे हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो टू आयोटा इंटू वन करेंगे तो आपको मिल जाएगा two iota minus six iota square, ये मिल जाएगा टू आयोटा माइनस सिक्स और यहाँ पर ये माइनस वन, तो यहाँ से मिल जाएगा टू आयोटा प्लस सिक्स। क्यों? Iota square equal to minus one होता है, वैल्यू हमने यहाँ पर पुट कर दी है। तो x माइनस आयोटा वाई, तुलना करने पर हमें यहाँ पर मिलेगा ये वास्तविक भाग है, यहाँ पर ये वास्तविक भाग है, तो x इक्वल टू मिल गया सिक्स। इसी तरीके से यहाँ पर ये माइनस आयोटा है तो यहाँ पर ये प्लस टू है, या फिर उत्तर जो आपको क्या मिलेगा x इक्वल टू सिक्स और y equal to minus two आप यहाँ से लिख सकते हैं। हल कीजिए, वन प्लस आयोटा का power five into one plus one upon iota का पावर फाइव, इसका मान हमें ज्ञात करना है। तो हम इक्वल टू लिखेंगे, देखिए वन प्लस आयोटा और यहाँ पर one plus one by iota है, तो पहले ये ब्रैकेट के अंदर जो राशि है इसका हम लघुत्तम समापवर्त निकाल करके थोड़ा हल कर लेते हैं। तो हमें क्या मिल जाएगा, वन प्लस आयोटा का पावर फाइव इंटू यहाँ पर लघुत्तम समापवर्त मिल जाएगा आयोटा और यहाँ पर ये मिलेगा आयोटा प्लस वन और ये पूरे का घात पाँच है। अंश में यहाँ पर और यहाँ पर दोनों पद समान हैं तो हम इसको लिख सकते हैं one plus iota into one plus iota और ये अपॉन आयोटा। देखिए दोनों पदों में घात पाँच है तो हम दोनों पदों का घात पाँच जो है उसे हम बाहर लिख देते हैं और अंदर में जो पद है उसका हम गुणा करके सरल करेंगे। देखिए ये a plus b into a plus b के फॉर्म में है, a square plus b square plus two a b, उसे भी हल कर सकते हैं या फिर सीधे तौर पे गुणा कीजिए, आप उत्तर तक पहुंच जाएंगे।
ये वन का square one plus two iota plus iota square upon iota, और ये पूरे का घात है पाँच। देखिए वन प्लस टू आयोटा और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, तो ये मान हमने यहाँ पर रख दिया, चूंकि iota square equal to minus one होता है। ये प्लस वन और माइनस वन कैंसिल हो गया, वैल्यू जो बच गई वो है टू आयोटा अपॉन आयोटा और पूरे का घात पाँच। आयोटा और आयोटा कैंसिल हो गया, बच गया दो का घात पाँच और दो का घात पाँच होता है बत्तीस। तो इसी तरीके से अगर आपको एक और प्रश्न दे दिया जाए, यहाँ पर वन प्लस आयोटा का पावर फोर और one plus one by iota का पावर फोर हल करने के लिए दिया जाए, तो देखिए पूरे का पूरा जो घात में अंतर आ रहा है सिर्फ ये पाँच का अंतर है, यहाँ पर पाँच है और यहाँ पर घात चार है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर जो संख्या मिली है इस पूरे पद को हल करने पर ये मिला है दो और उसका घात में पाँच है। इसे आप हल करेंगे तो मिल जाएगा दो का घात चार और ये होगा सोलह। तो इस तरीके से ये दोनों प्रश्न समान हैं, समान तरीके से आप इसे हल कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, यदि one plus iota into one plus two iota into one plus three iota, ये अप टू है one plus n into iota equal to x plus iota y हो, तो सिद्ध कीजिए कि two into five into ten up to one plus n का square equal to x square plus y square. तो हल करने के पहले हम थोड़ा सा सोचते हैं कि देखिए यहाँ पर x plus iota y equal to ये एक्सप्रेशन दिया गया है और हमें ज्ञात करना है x square plus y square. तो इस तरीके का प्रश्न हमने हल किया है कि यदि हम इस संख्या का संयुग्मी ले लें तो हमें मिल जाएगा x माइनस आयोटा वाई, और x माइनस आयोटा वाई और x प्लस आयोटा वाई का गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा x square plus y square. बड़ा ही आसान प्रश्न है। तो हम पहले क्या करेंगे, जो दिया गया है उसे हम लिख लेते हैं। दिया गया है one plus iota into one plus two iota into one plus three iota. इस तरीके से आप गुणा करते जाएंगे तो one plus n into iota equal to x plus iota y दिया गया है। तो समीकरण एक का अगर हम संयुग्मी ले लें, पूरे पदों का संयुग्मी लेने, एक का संयुग्मी लेने पर तो आपको क्या मिल जाएगा, ये देखिए आपने ये पढ़ा हुआ है z one z to का bar equal to Z one का बार इंटू जेड टू का बार। इसी तरीके से आगे भी कितने पद हो सकते हैं, इधर भी आगे कितने भी पद हो सकते हैं।
तो इसका जब आप पूरा संयुग्मी लेंगे तो आपको मिल जाएगा वन माइनस आयोटा, दूसरे पद का संयुग्मी लेंगे मिलेगा वन माइनस टू आयोटा, तीसरे पद का संयुग्मी लेंगे थ्री माइनस आयोटा। इसी तरीके से ये जो अंतिम पद है ये वन माइनस एन आयोटा मिलेगा और ये मिलेगा एक्स माइनस आयोटा वाई। ये समीकरण दो। समीकरण एक और दो का गुणा कर दीजिए, left hand side left hand side के साथ मल्टीप्लाई होगा और right hand side right hand side के साथ मल्टीप्लाई होगा। तो देखिए वन प्लस आयोटा और one minus iota, a plus b into a minus b, a plus b into a minus b कई बार कर चुके हैं, ये होता है a square minus b square. तो इसका हम इस्तेमाल करेंगे तो आपको मिल जाएगा वन का स्क्वायर माइनस आयोटा स्क्वायर। दूसरा ये पद और ये पद का गुणा होगा मिलेगा वन स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर, हम सीधा लिख रहे हैं फोर, और ये है आयोटा स्क्वायर। सिमिलरली ये पद और ये पद का गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा वन स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन और आयोटा स्क्वायर। इसी तरीके से यहाँ पर आपको मिल जाएगा one square minus n square और ये आयोटा का square equal to x plus iota y x minus iota y multiply करेंगे मिल जाएगा x square minus iota square y square. आगे और हल करेंगे तो देखिए वन का स्क्वायर वन और ये minus iota square, iota square की जो वैल्यू होती है वो माइनस वन होती है, वो हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पर ये मिल जाएगा वन प्लस फोर, यहाँ से मिल जाएगा वन प्लस नाइन और ये मिल जाएगा one plus n square equal to, यहाँ पर भी ये माइनस वन वैल्यू पुट करेंगे तो मिल जाएगा x square plus y square. One plus one that is two, one plus four five, nine plus one ten और ये अप टू गुणा है one plus n square equal to x square plus y square. और यही हमें सिद्ध करना था कि two into five into ten up to one plus n square equal to x square plus y square. अगला प्रश्न है गुणन प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। तो एक समित संख्या दी गई है three plus four iota upon four minus five iota. तो हम पहले इसे हल कर लेते हैं, सरल कर लेते हैं कि ये z one upon z two के फॉर्म में है। तो हम लिखते हैं कि माना x plus iota y equal to three plus four iota upon four minus five iota. तो x plus iota y equal to आप लिख सकते हैं three minus three plus four iota upon four minus five iota into four plus five iota upon four plus five iota. हर के संयुग्म के साथ गुणा और भाग करते हैं परिमेयकरण करने के लिए। इस तरीके के प्रश्न आप कई बार हल कर चुके हैं। आगे जब इसे गुणा करेंगे तो देखिए थ्री इंटू फोर मिल जाएगा ट्वेल्व, थ्री इंटू फाइव मिल जाएगा fifteen, plus four into four sixteen iota, plus five into four that is twenty iota into iota that is iota square. A minus b, a plus b मिल जाएगा a square minus b square. हल करेंगे तो मिल जाएगा ट्वेल्व प्लस, इसे आप हल करेंगे तो मिल जाएगा थर्टी वन आयोटा और ये मिल जाएगा माइनस ट्वेंटी अपॉन फोर का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस ये है फाइव का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव और ये आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन रखने पर ही आपको मिल जाएगा प्लस वैल्यू। तो इसको सॉल्व करने पर हमें मिलेगा minus eight plus thirty one iota upon forty one. तो ये इसे हम लिख सकते हैं eight upon forty one plus thirty one upon forty one into iota. ये है एक्स प्लस आयोटा वाई। यदि एक समी संख्या जेड वन हो और दूसरी समी संख्या z two equal to one हो तो ये एक दूसरे के गुणन प्रतिलोम कहलाते हैं। यदि इसे z1 मान लिया जाए तो हमें ज्ञात करना होगा z2 जो कि होगा वन अपॉन जेड वन के बराबर। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं x प्लस आयोटा वाई का गुणन प्रतिलोम हमें ज्ञात करना है। मान लेते हैं कि ये a प्लस आयोटा बी है तो ये हमें मिल जाएगा one upon x plus iota y. तो ये जो a प्लस आयोटा बी हमें मिलने वाला है, ये मिल जाएगा one upon minus eight upon forty one plus thirty one upon forty one into iota. तो ये वन अपॉन जेड के फॉर्म में है, इसे हल करने के लिए हर में जो समित संख्या है उसके संयुग्मी से गुणा व भाग करते हैं। तो इस तरीके से आपको मिल जाएगा one upon minus eight upon forty one plus thirty one upon forty one into iota, और इसका जो संयुग्मी है ये क्या मिलेगा, minus four upon forty one minus thirty one upon forty one ये iota upon again minus eight upon forty one minus thirty one upon forty one iota. तो उस, उसी संख्या से हम गुणा व भाग कर रहे हैं। आगे जब आप हल करेंगे तो मिल जाएगा minus eight upon forty one minus thirty one upon forty one iota और ये अपॉन ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म पे है, तो ये मिलेगा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। आगे हल करेंगे तो मिल जाएगा ये एट का जो स्क्वायर है ये सिक्सटी फोर और फोर्टी वन का स्क्वायर हम इसी तरीके से लिख देते हैं, और इसी तरीके से थर्टी वन का आपको यहाँ पर स्क्वायर मिलेगा और अपॉन फोर्टी वन का स्क्वायर, और ये आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है तो ये माइनस और माइनस यहाँ पर प्लस वन हो जाएगा। और अंश में आपके पास राशि है minus eight upon forty one minus thirty one upon forty one iota, और थर्टी वन का जो स्क्वायर होता है ये होता है नाइन सिक्सटी वन। यहाँ पर आप इसे रख देंगे तो यहाँ पर हमें आगे मिलेगा minus eight upon forty one minus thirty one upon forty one iota upon sixty four plus nine sixty one upon forty one का स्क्वायर। आगे हल करेंगे तो आपको मिलेगा minus eight upon forty one minus thirty one upon forty one iota upon one zero two five और ये फोर्टी वन का स्क्वायर है। ये मिल जाएगा minus eight upon forty one minus thirty one upon forty one iota into ये 41 ऊपर चला जाएगा 41 का स्क्वायर है और ये 1025 तो ये जो 41 है, यहाँ पर भी 41 है, ये दोनों कैंसिल हो जाएँगे। लेकिन यहाँ पर आपके पास वैल्यू बचेगी minus eight minus thirty one iota into forty one upon one zero two five. इसे आप कैंसिल करेंगे तो ये वन और ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स में जाएगा। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं minus eight minus thirty one iota into one upon twenty five. और इसे आसान तरीके से लिखा जा सकता है, और इसे आसान तरीके से लिखा जा सकता है, माइनस को अगर हम कॉमन निकाल ले तो हमें मिलेगा eight plus thirty one iota upon twenty five, और यही उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करना था। मापांक व कोणांक ज्ञात कीजिए। यदि z equal to root three plus iota हो। चलिए हल करते हैं। दिया गया है z equal to root three plus iota, तो हम लिखते हैं माना z equal to x plus iota y equal to root three plus iota, और इसे हम समीकरण एक का नाम दे देते हैं। तो यहाँ से आप जब तुलना करेंगे, दो समी संख्याओं की तुलना करने पर यहाँ पर वास्तविक भाग है x और यहाँ पर है वर्गमूल तीन या स्क्वायर रूट थ्री, तो यहाँ पर है आयोटा y, तो यहाँ पर है आयोटा। तो इस तरीके से x equal to root three और y इक्वल टू वन, तो ये जो बिंदु का निर्देशांक हमें मिल रहा है या फिर ऑर्डर्ड पेयर मिल रहा है रूट थ्री वन, ये प्रथम चतुर्थांश पर है। हमें ज्ञात करना है मापांक। तो मापांक जो होता है ये mod z equal to r होता है, जिसे square root of real part of z का square plus imaginary part of z का स्क्वायर लिखा जाता है। रियल पार्ट मतलब x, इमेजिनरी पार्ट मतलब y। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा r equal to square root over root three का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा three, three plus one four, और फोर का स्क्वायर रूट जो है ये मिल जाएगा टू। ये इसका मापांक है। अब आगे आ जाते हैं कोणांक पर। कोणांक जो होता है इसे थीटा से प्रदर्शित करते हैं। ये होता है tan inverse y by x. चूंकि यह प्रथम चतुर्थांश पे है इसलिए हम थीटा लिखेंगे सीधा। Theta equal to tan inverse y, y का मतलब है वन और x का मतलब है रूट थ्री। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है tan inverse one by root three. तो आपको ये पता है कि ये जो वन बाई रूट थ्री है ये पाई बाई सिक्स के लिए होता है। तो इस तरीके से हम लिखेंगे theta equal to pi by six और यही इसके लिए उत्तर है। तो हमें मापांक ज्ञात करना था जो कि टू मिला है और कोणांक ज्ञात करना था जो कि पाई बाई सिक्स मिला है। इसमें और दूसरा प्रश्न है जहाँ पर भी हमें मापांक व कोणांक ज्ञात करना है। ये हमें समय संख्या दी गई है वन प्लस आयोटा का स्क्वायर। तो इसे पहले हल कर लेते हैं। A square plus two A B plus B square, और इसे और आगे हल करेंगे तो मिलेगा वन प्लस टू आयोटा और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो अल्टीमेटली हमें मिल गया टू आयोटा। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि माना Z equal to x plus iota y equal to two iota. तो इसे आप लिख सकते हैं ज़ीरो प्लस टू आयोटा। तो यहाँ से तुलना करने पर आपको मिल जाएगा x equal to zero और y इक्वल टू टू। मापांक को r से प्रदर्शित करते हैं, r equal to mod z होता है और ये रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर होता है। तो इस तरीके से आपको रूट फोर मिल जाएगा। इसके लिए आपको r equal to मिल गया टू और थीटा आप लिखते हैं tan inverse y by x. Y जो है ये टू है और नीचे में ज़ीरो है या हर में ज़ीरो है। तो something upon zero that is infinity और इन्फिनिटी के लिए हम टेन इनवर्स यहाँ पर ये टेन पाई बाई टू के लिए होता है या 90 डिग्री के लिए होता है। तो इस तरीके से देखिए टेन इनवर्स टेन जो है कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली हमें मिलेगा theta equal to pi by two और दूसरा था आर इक्वल टू टू। तो ये जो समित संख्या है वन प्लस आयोटा का स्क्वायर, इसका मापांक टू है और कोणांक जो है ये पाई बाई टू है। मापांक व कोणांक, अगला प्रश्न है मापांक व गुणांक ज्ञात कीजिए यदि z equal to three plus four iota हो। चलिए हल करते हैं। माना z equal to x plus iota y equal to three plus four iota. तुलना करने पर आपको मिलेगा x equal to three और y equal to four. ये हम कई बार कर चुके हैं। तो हमें मापांक पता है, इसे r से प्रदर्शित करते हैं जो कि मॉड ऑफ z होता है और ये रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर होता है। तो थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ये मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट। तो इस तरीके से r इक्वल टू मिल जाएगा फाइव। अब कोणांक की बात करते हैं, कोणांक को थीटा से प्रदर्शित करते हैं। ये होता है tan inverse y by x और y का मतलब है चार और x का मतलब है तीन। तो इस तरीके से जो थीटा आपको मिल गया ये है tan inverse four upon three. ये मापांक है फाइव और कोणांक है theta equal to tan inverse four by three. जब आपको कोई स्टैंडर्ड वैल्यू नहीं मिलती है तो जो वैल्यू हमें मिल रही है उसे हम डायरेक्टली इस तरीके से लिखते हैं। अगला प्रश्न है सम्मिश्र संख्याओं को ध्रुवीय रूप में लिखिए। तो इसमें पहला प्रश्न है वन प्लस आयोटा रूट थ्री। चलिए इसे हल करते हैं। One plus iota root three हम लिखेंगे माना one plus iota root three equal to r cos theta plus i sine theta. एक दूसरे विधि का उपयोग करके हम हल कर रहे हैं, जहाँ पर हमने समित संख्या को equal to one plus iota root three equal to r cos theta plus i sine theta के रूप में लिखा है। तो इसे हम समीकरण एक का नाम दे देते हैं। तुलना करने पर हमें मिलेगा आर कॉस थीटा, ये आर के साथ इसका गुणा होगा जो कि रियल पार्ट होगा और इसका रियल पार्ट वन है, और इसी तरीके से r sine theta equal to मिल जाएगा रूट थ्री। इसे समीकरण दो और इसे समीकरण तीन का नाम दे देते हैं। तो मापांक निकालने के लिए हम समीकरण दो का वर्ग करके और तीन का वर्ग करके उसे जोड़ देते हैं।
तो दो का वर्ग करने पर आपको मिलेगा r square cos square theta, तीन का वर्ग करने पर मिलेगा r square sine square theta equal to one plus root three का स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा थ्री। तो इस तरीके से r square sine square theta plus cos square theta equal to four. देखिए इसको मैंने आगे और इसको पीछे लिख लिया। Sine square plus sine square theta plus cos square theta one होता है, मान रख देंगे सर्वसमीका से तो आर स्क्वायर इक्वल टू मिल जाएगा फोर। तो इस तरीके से मिल जाएगा आर इक्वल टू टू। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं चूंकि sine square theta plus cos square theta equal to one, ये आपको आर की वैल्यू मिल गई है जो कि मापांक है। अब कोणांक का मान ज्ञात करना है तो हम समीकरण तीन को एक से भाग दे देते हैं तो आपको मिल जाएगा, देखिए r sine theta upon r cos theta. Sine theta वाला जो पद है ये रूट थ्री है और ये वन है। आर और आर कैंसिल हो जाएगा, sine theta upon cos theta आपको पता है कि ये टेन थीटा होता है और ये स्क्वायर रूट थ्री। तो इस तरीके से आप स्क्वायर रूट थ्री को लिख सकते हैं tan pi by three, tan theta equal to tan pi by three, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा theta equal to pi by three. ये इसके लिए कोणांक है। तो ये आर और थीटा की वैल्यू मिल गई। समीकरण एक पे हम इसका मान रख देंगे। समीकरण एक से one plus iota root three equal to r, r की वैल्यू है टू कॉस थीटा, थीटा की वैल्यू है pi by three plus iota sine pi by three. तो इस तरीके से ये समित संख्या है और इस यह उसका पोलर फॉर्म है।